अगर जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटाया गया तो कश्मीर में तिरंगा उठाने वाला एक भी कश्मीरी हाथ नहीं बचेगा ये शब्द थे कश्मीर की पुर्व मुख्य मंत्री महभूबा मुफ्ती के लेकिन इस साल 15 अगस्त को कश्मीर में जो दृष्य दिखाई दिया उसे देखकर ऐसा कहने वालों की बोलती बंद हो जाएगी कैसे चलिए जानते हैं जिस कश्मीर में एक समय 14 और 15 अगस्त के दिन दंगो के डर से एक कर्फ्यू लगाया जाता था उसी कश्मीर में धारा 370 हटाने के बाद इस साल 15 अगस्त को हर घर तिरंगा लहराया गया और हर कश्मीरी के हातों में तिरंगा दिखाई दिया यहां तक की कश्मीर में आतंक मचाने वाला हिजबुल मुजाइदिन का आतंकी जावेद मट्टू का भाई रईस मट्टू भी भारत का तिरंगा फेराते हुए दिखाई दिया और तो और 14 अगस्त के दिन P.O.K. में रहने वाले लोगों ने पाकिस्तान के विरोध में काला दिवस मनाया और पाकिस्तान से आजादी की मांग रखी और गाईज ये सब मुमकिन हो पाया है हमारे भारत सरकार के कड़े फैसलों की वज़े से धारा 378 अटाने के फैसली की वज़े से धीरे धीरे कश्मीर का रूप बदल रहा है और वहाँ पर शांती कायम हो रही है अमेरिका के कदिकारी माइक बेंज ने ये खुलासा किया है कि मोदी जी की पपलारिटी को घटाने के लिए अमेरिका के कुछ गुप्त राजनितिक समूहों ने अब तक 200 करोड रुपे खर्च कर दिये हैं उनके अनुसार मोदी जी भारत ही नहीं बलकि पूरी दुनिया के सबसे पॉपुलर नेता हैं इसलिए दुनिया के कई देश भारत के पक्ष में निरने ले रहे हैं जैसे की रशिया युक्रेन युद्ध के दोरान रशिया ने सेंक्षन की चिंता किये बिना भारत को डिसकाउंटिड रेट में उइल दिया था इसी बज़े से मोदी जी की पॉपुलरेटी से परिशान अमेरिका के कई मेडिया हाउसस में एंटी इंडिया और एंटी मोदी केमपेञ्ट चलाये जा रहे हैं इसके बाद तो जैसे कि उनके अंदर का आटिस्टी बाहर आ गया लोग ऐसा कहते हैं कि बस कंड़क्टर के तोर पे वो काफी जादा फेमस हो गए थे क्योंकि वो बहुती स्टाइल से सीटी मारा करते थे और बहुती स्टाइल से टिकेट काटा करते थे ये देखकर उनके साथियों ने उनको एक्टिंग स्कूल जोइन करने के लिए मोटिवेट किया और साथी साथ उनकी फीज भी भरी और उसके बाद उनकी पीछे मुड के कभी नहीं देखा काफी स्ट्रगल के बाद उनकी पहली मुवी में ही उन्हें नैशनल अबोर्ड मिला और देखते ही देखते वो साथ में सूपरस्टार और गोड माने जाने लगे जहां हालात ये हैं कि बाकी एक्टर्स को अपनी मुवीज होलीड के दिन रिलीस करनी पड़ती है वहीं जब इस सूपरस्टार की मुवी आती है तो अपने आप वो दिन होलीडे हो जाता है येस आम टॉकिंग अबाउट थलाईवा रजवी कान का ओए माकेबा गाईज मुझे पता है कि मैं बहुत बुरा गा रहा हूँ लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि सोशल मीडिया पर पॉपलर इस गाने में माकेबा का मतलब क्या है चलिए हम आपको बताते हैं देखिए इस पॉपलर गाने में माकेबा शब्द अफरीका की सोंग राइटर मिरियम माकेबा के नाम से लिया गया है कि दक्षिन अफरीका के कुछ गोरे लोगों ने अफरीका के ही काले लोगों के खिलाफ इस्तमाल करने के लिए हतियार इकठा किये हैं। इसके बाद दक्षिन अफरीका सरकार ने माकेबा की नागरिकता रद कर दी थी और उन्हें देश से निकाल दिया था। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब किसी भी आंदोलन को कला की आवाज दी जाती है तो वो और तेजी से फैलने लगती है और कुछ ऐसा ही हुआ माकेबा के साथ भी साल 2015 में बनाया गया उनका ये गाना अब 8 सालों बाद सोचल मेडिया की दुनिया में आग की तरह फैल गया गाइस क्या आपको इस पॉपलर गाने की पीछे की सचा ही पता थी और अगर नहीं तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा मिलते अगली वीडियो में